स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार RASTOGI आज आपके सामने हम महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि नीरागोंगा ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि नीरागोंगा ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है। ये जो आपके सामने फोटो है यह नीरागोंगा ज्वालामुखी की है और यह ज्वालामुखी कांगो गणराज्य देश में है। यानी कि नीरागोंगा ज्वालामुखी कांगो गणराज्य देश में एक ज्वालामुखी है, इसमें विस्फोट हो चुका है। तो इसके बाद हम देखते हैं इसमें, तो देखिए आपके सामने ये जो जानकारी है यह हमें जो सोर्स मिला है यह हिंदी लोकमत के माध्यम से जानकारी मिली है। तो देखिए इसमें लिखा है कि ये जो आपका नीरागोंगा ज्वालामुखी है यह कांगो गणराज्य देश में है और यहाँ पर एक शहर का नाम है कांगो गणराज्य में, उस शहर का नाम है गोमा शहर। गोमा शहर में एक ज्वालामुखी है, उसका नाम नीरागोंगा है। ये ज्वालामुखी अभी हाल ही में फट गया है और इसमें से लगातार लावा निकल लिया है और ये लावा निकलने के बाद गोमा शहर की ओर लावा जाने लगा है, जिससे वहाँ पर लगभग पैंतीस हजार के आसपास लोगों को हटा दिया गया है। तो ये ध्यान रखिए आप, ये जो ज्वालामुखी है ये ज्वालामुखी यानी कि सक्रिय ज्वालामुखी में इसका नाम गिना जाता है। ये आप ध्यान रखें क्योंकि ये पॉइंट आपका कंपटीशन के हिसाब से काफ़ी महत्वपूर्ण है। यानी कि नीरागोंगो जो ज्वालामुखी है यह एक एक्टिव वोल्केनो है और ये किस शहर के पास में है? गोमा शहर में है और गोमा शहर कांगो गणराज्य देश में है। और यहाँ पर जो है काफ़ी लोग दहशत में हैं क्योंकि ये ज्वालामुखी इससे पहले 2002 में फटा था, इसके बाद ये ज्वालामुखी 2021 में फटा है और आसपास के एरिए काफ़ी खाली करा दिए गए हैं क्योंकि इसमें से लगातार लावा निकल लिया है और ये पूरा ज्वालामुखी लाल रंग का हो गया है।
तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर करें ताकि सभी को ये जानकारी मिल जाए। और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आपको ये कैसी लगी। तो देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel. धन्यवाद।